हेलो दोस्तों, और आप देख रहे हैं the job info. दोस्तों, हम बात करेंगे BSSC की, जो कि इंटर स्तरीय है और वैकेंसी आ चुकी है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं विज्ञापन संख्या भी आप देख सकते हैं कि जीरो टू अब्लिक दो हज़ार तेईस और ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ हो जाएगा आपको सत्ताईस नौ दो हज़ार तेईस से और अंतिम तिथि भी यहाँ पे दी गई है ग्यारह ग्यारह यानी कि ग्यारह नवंबर दो हज़ार तेईस तक ये आप लास्ट इसमें फॉर्म भर सकते हैं। और टोटल वैकेंसी की मैं बात करूँ तो यहाँ पे ग्यारह हज़ार से भी ज़्यादा वैकेंसी इस बार रिलीज की गई है, जो कि बहुत ही अच्छी यहाँ पे न्यूज़ है। और पूरी डिटेल से यहाँ पे दी गई कि किस पद के लिए कितनी वैकेंसी है और कैटेगरी वाइज भी यहाँ पे वैकेंसी दी गई है। तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं या मैं आपको लिंक दे दूंगा, वहाँ से भी इसको डाउनलोड आप कर सकते हैं। चलिए हम लोग देख लेते हैं जो भी इसमें बहुत सारी डिटेल्स हैं उसको देख लेते हैं। यहाँ पे मैं बता दूँ आपको कि यहाँ पे केवल क्वालिफिकेशन यहाँ पे होनी चाहिए टेन प्लस टू यानी कि इंटरमीडिएट किए हुए तो अप्लाई इसमें करेंगे आप। और अलग अलग पोस्ट के लिए इसमें बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जो टाइपिंग की भी ज़रूरत है, तो आप टाइपिंग भी जल्दी से जल्दी यदि आप इसमें इच्छुक हैं तो टाइपिंग जाके सीख सकते हैं। बहुत सारे ऐसे पद हैं जो नॉन टाइपिंग है, मतलब उन उसमें टाइपिंग की ज़रूरत नहीं है। और ये जो वैकेंसी है आपके इंटर स्तरीय वैकेंसी है, इसमें कहा जा रहा है कि कंप्यूटर में भी आपको नॉलेज होनी चाहिए, यानी कि इस वैकेंसी को जब अप्लाई करेंगे तो टेन प्लस टू के साथ साथ आपके पास कंप्यूटर का भी नॉलेज थोड़ा बहुत होना चाहिए। टोटल वैकेंसी जो यहाँ पे दी गई है ग्यारह हज़ार अंठानवे वैकेंसी दी गई है, कैटेगरी वाइज वैकेंसी बांट दी गई है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कैटेगरी वाइज यहाँ पे अनरिजर्व में है, इसके बाद general category A, B C, E B C, female candidate, E W S, S C S T सभी के लिए यहाँ पे कैटेगरी वाइज वैकेंसी बांट दी गई, तो आप देख सकते हैं। और भी जो डिटेल्स हैं इसमें हम बात करेंगे। न्यूनतम योग्यता आपको बता ही दिए कि इसमें क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए। आपको इंटरमीडिएट आप पास किए हैं, किसी भी आप सरकारी से हो प्राइवेट से हो कहीं से भी आप इंटरमीडिएट पास किए हो उसके समकक्ष आपके पास डिग्री है, एक क्वालिफिकेशन है, तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आरक्षण उन्हीं विद्यार्थी को मिलेगा, उन्हीं कैंडिडेट को मिलेगा जो बिहार राज्य के रहने वाले होंगे, उन्हीं को यहाँ पे आरक्षण का लाभ दिया जाएगा। और न्यूनतम उम्र सीमा इसमें अप्लाई करने के लिए अठारह वर्ष है और अधिकतम यहाँ पे बयालीस वर्ष है, लेकिन उसमें भी आपको जनरल कैटेगरी के लिए सैंतीस वर्ष ही रखी गई है। और जो candidate S C S T candidate हैं, ओ बी सी कैंडिडेट हैं, जैसे ओ बी सी के लिए चालीस वर्ष और एस सी एस टी के लिए बयालीस वर्ष उम्र सीमा यहाँ पे आप देख लीजिए। यहाँ पर न्यूनतम अठारह वर्ष, अनारक्षित में यहाँ पे सैंतीस वर्ष और आरक्षित में महिला के लिए चालीस वर्ष, पिछड़ा वर्ग अति पिछड़ा वर्ग के लिए यहाँ पे पुरुष महिला के लिए चालीस वर्ष, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति पुरुष महिला के लिए यहाँ पे बयालीस वर्ष रखे गए हैं। जो भी इसमें अच्छी डिटेल्स जो हैं उसको हम बता देते हैं। यहाँ पे परीक्षा शुल्क आपकी जो आप फॉर्म भरेंगे इसमें, तो जो भी कैंडिडेट जनरल ओबीसी ईबीसी हैं इनका यहाँ पे पाँच सौ चालीस रुपया लगेगा। अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति जो बिहार के निवासी हैं उनको यहाँ पे एक सौ पैंतीस रुपया लगेगा।
सभी श्रेणियों में दिव्यांग के लिए यहाँ पे एक सौ पैंतीस रुपये और सभी श्रेणियों में महिला के लिए जो सिर्फ बिहार के अस्थायी निवासी हैं उनको एक सौ पैंतीस रुपया देना है यहाँ पे। और बिहार राज्य के <clears throat> बाहर के जो भी हैं पुरुष महिला उनके यहाँ पर पाँच सौ चालीस रुपये लगेगा। तो ये वैकेंसी जो आई है ऑनलाइन फॉर्म भरा जाएगा आपका सत्ताईस नौ से स्टार्ट हो जाएगा फॉर्म भराना। परीक्षा जो होगी वो वस्तुनिष्ठ होगी, यहाँ पे वस्तुनिष्ठ परीक्षा ली जाएगी और दो तरीके से परीक्षा लिए जाएंगे। एक तो प्रारंभिक होंगे जिसको प्रीलिम्स बोलते हैं हम लोग, जिसमें सामान्य अध्ययन पूछे जाएंगे, सामान्य विज्ञान और गणित पूछा जाएगा और आपके यहाँ पे रीजनिंग पूछे जाएंगे। टोटल यहाँ पे आपके डेढ़ सौ क्वेश्चन रहेंगे और जिसमें पचास नंबर यहाँ पे आपको देख सकते हैं कि सामान्य अध्ययन से रहेगा और सामान्य विज्ञान और गणित से यहाँ पे पचास क्वेश्चन रहेगा। पचास क्वेश्चन आपसे रीजनिंग में पूछे जाएंगे। यहाँ पे सवा घंटा समय दिए, सवा दो घंटा यहाँ पे समय दिया जाएगा और एक क्वेश्चन जो रहेगा चार मार्क्स का रहेगा। अगर एक गलती होगी तो कटौती भी इसमें की जाएगी, यानी कि निगेटिव मार्किंग का भी यहाँ पे प्रावधान किया जाएगा इसमें। और आपकी जो ये वैकेंसी होगी इसमें पेपर जो आएंगे इंग्लिश और हिंदी माध्यम दोनों माध्यम में आएंगे और यहाँ पे सिलेबस भी दिए गए हैं, आप स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हैं। इसके बाद आपके मेंस पेपर लिए जाएंगे। जब आप प्री में क्वालिफाई हो जाएंगे तब इसके मेंस होंगे, वो भी जो मेंस लिया जाएगा वो भी आपका ऑब्जेक्टिव टाइप ही पूछा जाएगा। तो पूरा प्रारूप ये है। और भी कोई डिस्कशन करनी है आपको और भी कुछ डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। धन्यवाद। वीडियो यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास पहुंचाइए, व्हाट्सअप करिए, किसी भी माध्यम से वीडियो को शेयर करिए।